C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। आइए अब सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का सत्रहवां सबक।
पंडित बृज नारायण चकबस्त। सफ़ा नंबर 145। पंडित बृज नारायण चकबस्त। तारुफ़ शायर। पंडित बृज नारायण चकबस्त। 1882 ईस्वी से 1926 ईस्वी तक। पंडित बृज नारायण चकबस्त की विलादत एक कश्मीरी ख़ानदान में बमकाम फैज़ाबाद, उत्तर प्रदेश में हुई। उन्होंने लखनऊ में तालीम हासिल की। एलएलबी की डिग्री हासिल करने के बाद लखनऊ ही में वकालत करने लगे। उनका इंतकाल बरेली में हुआ और आखिरी रसूम लखनऊ में अदा की गई। चकबस्त ने रिवायती अंदाज से शायरी शुरू की और गज़लें भी कहीं। जल्द ही वो नज़्म गोई की तरफ़ मुतवज्जे हो गए। वतन परस्ती को मौजू बनाया। चकबस्त ने होम रूल के मौजू पर बहुत सी नज़में कही हैं। उनकी नज़मों में कुदरती मनाजिर की अक्कासी, बेदारी वतन के जज्बात, आज़ादी की तड़प और दर्दमंदी के पहलू नुमायाँ हैं। उनके कलाम में सलासत और रवानी पाई जाती है। उन्होंने अपने अहबाब, बुज़ुर्गों और कौमी रहनुमाओं पर मरसी लिखकर उनकी सीरत की उम्दा अक्कासी की है। उनकी नज़मों का मजमुआ सुबह वतन और मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीन चकबस्त के नाम से शाये हो चुका है। सफ़ा नंबर 146। Ramayan ka ek scene. शायर पंडित बृज नारायण चकबस्त।
रुखसत हुआ वो बाप से लेकर खुदा का नाम। राहे वफा की मंजिले अव्वल हुई तमाम। मंजूर था जो माँ की ज़ियारत का इंतज़ाम। दामन से अश्क पोंछ कर दिल से किया कलाम। इजहारे बेकसी से सितम होगा और भी। देखा हमें उदास तो गम होगा और भी।
दिल को संभालता हुआ आखिर वो नौनिहाल खामोश माँ के पास गया, सूरत ख़याल। देखा तो एक दर में है बैठी वो खस्ता हाल। सकते सा हो गया है, ये है शिद्दत मलाल। तन में लहू का नाम नहीं, जर्द रंग है। गोया बशर नहीं, कोई तस्वीर संग है।
सफ़ा नंबर एक सौ सैंतालीस।
क्या जाने किस ख़याल में गुम थी वो बेगुनाह। नूरे नज़र पे दीदए हसरत से की निगाह। जुम्बिश हुई लबों को भरी एक सर्द आह। ली गोशए हाय चश्म से अश्कों ने रुख की राह। चेहरे का रंग हालते दिल खोलने लगा। हर मुए तन ज़बान की तरह बोलने लगा। रोकर कहा, खामोश खड़े क्यों हो मेरी जान? मैं जानती हूँ जिस लिए आए हो तुम यहाँ। सबकी खुशी यही है तो सेहरा को हो रवां। लेकिन मैं अपने मुँह से न हरगिज कहूँगी हाँ। किस तरह बन में आँखों के तारे को भेज दूँ, जोगी बना के राज दुलारे को भेज दूँ। लेती किसी फ़कीर के घर में अगर जन्म, होते न मेरी जान को सामान ये बहम। डसता न सांप बन के मुझे शौकतो हशम। तुम मेरे लाल थे, मुझे किस सल्तनत से कम। मैं खुश हूँ फूंक दे कोई इस तख्त ताज को। तुम ही नहीं तो आग लगाऊँगी राज को। सरजद हुए थे मुझसे खुदा जाने क्या गुनाह। मझधार में जो यूँ मेरी कश्ती हुई तबाह। आती नज़र नहीं कोई अमन अमा की राह। अब यहाँ से कूच हो तो अदम में मिले पनाह। तकसीर मेरी खालिक़ आलम बहल करे। आसान मुझ गरीब की मुश्किल अजल करे। सुनकर ज़बां से माँ की ये फरियाद दर्द खेज़। इस खस्ता जां के दिल पे चली गम की तेग तेज़। आलम ये था करीब के आँखें हों अश्क रेज़, लेकिन हज़ार ज़ब्त से रोने से की गुरेज़।
सोचा यही कि जान से बेकस गुजर न जाए, नाशाद हमको देख के माँ और मर न जाए। फिर गरज की ये मादरे नाशाद के हुजूर, मायूस क्यों हैं आप, अलम का है ये वफूर। सदमा ये शाक़ आलम पैरी में है ज़रूर, लेकिन न दिल से कीजिए सब्रो करार दूर। शायद ख़िज़ां से शक्ल अयां हो बहार की, कुछ मसलहत इसी में हो परवरदिगार की। पड़ता है जिस गरीब पे रंजो मोहन कबार, करता है उसको सब्र अता आप किरदगार। मायूस हो के होते हैं इंसान गुनहगार, ये जानते नहीं वो दानाए रोज़गार। इंसान उसकी राह में साबित कदम रहे, गर्दन वही है अम्र रज़ा में जो खम रहे।
सफ़ा नंबर 148।
अक्सर रियाज करते हैं फूलों पे बाग़बां, है दिन की धूप रात की शबनम उन्हें गिरां। लेकिन जो रंग बाग बदलता है ना कहाँ, वो गुल हजार पर्दों में जाते हैं रायगां। रखते हैं जो अजीज उन्हें अपनी जां की तरह, मिलते हैं दस्ते यास वो बर्क़ ख़िज़ां की तरह। लेकिन जो फूल खिलते हैं सहरा में बेशुमार, मौक़िफ़ कुछ रियाज पे उनकी नहीं बहार। देखो ये कुदरत चमन आराए रोज़गार, वो अब्रो बादो बर्फ़ में रहते हैं बरकरार। होता है उन पे फ़ज़ल जो रब्बे करीम का, मौजे सुमूम बनती है झोंका नसीम का। अपनी निगाह है करमे कारसाज़ पर, सेहरा चमन बनेगा वो है मेहरबान अगर। जंगल हो या पहाड़, सफ़र हो के हो खज़र, रहता नहीं वो हाल से बंदे के बेखबर। उसका करम शरीक अगर है तो गम नहीं, उसका करम शरीक अगर है तो गम नहीं, दामान दश्त दामन मादर से कम नहीं, दामान दश्त दामन मादर से कम नहीं।
सफ़ा नंबर एक सौ उनचास।
मश्क। लफ्ज़ मानी। ज़ियारत।
किसी मुतबर्रिक मकाम, चीज़ या शख्स को अकीदत से देखना, किसी मुक़द्दस मकाम का सफ़र करना।
सितम।
जुल्म।
नौनिहाल।
पौधा, कम उम्र बच्चा।
सकता।
बेहिसो हरकत हो जाने का मरज़।
मलाल।
रंज।
बशर।
इंसान।
तस्वीर संग।
मुजस्समा, पत्थर की तस्वीर, पत्थर की मूरत।
दीदाए हसरत।
हसरत भरी निगाह।
गोशा हाय चश्म।
आँख के कोने।
मुए तन।
जिस्म के बाल।
जोगी।
फ़कीर।
बहम।
साथ साथ इकट्ठे।
शौकतो हशम।
शान शिकवा, रौब दाब।
सरजद होना।
पेश आना, वाक़ होना।
मझधार।
भंवर, दरिया के बीचों बीच।
कूच करना।
रवाना होना।
अदम।
आखिरत, गैर मौजूद होना।
तकसीर।
कसूर, गलती।
बहल करना।
मुआफ करना।
अजल।
मौत।
दर्द खेज़।
दर्द उठाने वाला।
गुरेज़।
बचना।
नाशाद।
नाखुश।
अलम।
गम।
वफूर,
ज़्यादती,
शाक,
सख्त, दुश्वार,
अयां,
ज़ाहिर,
रंजो मोहन,
दुख दर्द, गम, तकलीफ़,
अमर रज़ा,
अल्लाह की मर्ज़ी,
खम,
टेढ़ापन,
रियाज,
बहुत से बाग,
नागहां,
अचानक,
रायगां,
बेकार,
दस्त यास मिलना,
अफसोस से हाथ मलना,
बर्ग ख़ज़ां,
ख़ज़ां के पत्ते,
मौकूफ़,
मुनहसिर, मुल्तवी,
मौज समूम,
गरम हवा, झुलसा देने वाली हवा, लू,
नसीम,
ठंडी हवा,
कारसाज़,
काम बनाने वाला यानी अल्लाह,
हज़र,
एक जगह कयाम ठहराव,
दश्त,
जंगल,
दामन मादर।
माँ की गोद, माँ की आगोश।
सफ़ा नंबर 150। गौर करने की बात।
इस नज्म में माँ और बेटे के जज्बात की अक्कासी की गई है।
अयोध्या के राजा दशरथ की तीन बीवियाँ थीं, कौशल्या, कैकई और सुमित्रा। रामचंद्र जी कौशल्या के बेटे थे। जब तख्त पर रामचंद्र जी के बैठने का वक्त आया तो उनकी सौतेली माँ कैकई ने अपना लिया हुआ वादा राजा दशरथ को याद दिलाया। आखिरकार रामचंद्र जी को चौदह बरस का वनवास मिला। नज्म के इस सीन में रामचंद्र जी का अपनी माँ कौशल्या से रुखसत होना बहुत पुरदर्द अंदाज में दिखाया गया है। सफ़ा नंबर एक सौ इक्यावन। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक,
राह वफा की मंजिल अव्वल हुई तमाम, ये कहकर शायर ने किसकी तरफ़ इशारा किया है?
सवाल नंबर दो,
दिए गए अल्फाज शायर ने किसके लिए इस्तेमाल किए हैं? सूरत ख़याल, खस्ता हाल, शिद्दत मलाल, तस्वीर संग।
सवाल नंबर तीन।
शायर के ख़याल में शौकतो हशम सांप बनकर किस तरह डस रहा है?
सवाल नंबर चार।
मुँह तन ज़बान की तरह बोलने से शायर की क्या मुराद है?
सवाल नंबर पाँच।
छठे और सातवें बंद की तशरीह कीजिए।
सफ़ा नंबर एक सौ बावन। अमली काम।
इस नज्म से मुतज़ाद अल्फाज तलाश करके लिखिए।
नज्म में एक लफ्ज़ नाशाद आया है, जिसके मानी खुश ना होने के हैं। लेकिन अगर हम इसमें से ना हटा दें तो लफ्ज़ शाद बन जाएगा, जिसके मानी खुश होने के हैं। आप भी ऐसे ही कुछ अल्फाज लिखिए जिसमें ना का इस्तेमाल किया गया हो।
इजाफ़त की तारीफ़ इससे पहले आप पढ़ चुके हैं। इस नज्म में भी कुछ इजाफ़तें आई हैं, जैसे खालिक आलम। आप नज्म में आई इजाफ़तों की निशानदेही कीजिए।
इसी तरह कुछ अल्फाज ऐसे आए हैं जिनमें दो अल्फाज के दरमियान में वाव का इस्तेमाल हुआ है, जैसे शौकत हशम। ये लिखते तो वाव लगाकर हैं, लेकिन पढ़ते हैं मिलाकर, जैसे शौकत हशम। दो लफ्ज़ों को इस तरह मिलाने वाले वाव को हर्फ़ अतफ़ कहते हैं। आप इस नज़्म में से इस तरह के अल्फाज को तलाश करके लिखिए जिनमें अतफ़ का इस्तेमाल हुआ हो।
दिए गए अल्फाज के माने लिखिए और उन्हें जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। बाहम, अश्करेज, खालिक आलम, आया, रंज मोहन, मझधार, अलम, वफूर।
इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का सत्रहवां सबक यहाँ ख़त्म होता है। इसके बाद सबक अठारह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.